जय हिंद, welcome to today exam classes. दोस्तों आज है 18 November 2021। तो आज के इस वीडियो में हम 18 November 2021 के जो भी मोस्ट इंपोर्टेंट करंट अफेयर्स के सवाल बनेंगे उन सभी सवालों को इस वीडियो में विस्तार से समझेंगे। इसलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और 18 November के सभी करंट अफेयर्स के सवालों को जरूर याद करें, क्योंकि दोस्तों करंट अफेयर्स के सवाल हैं जो आपके आने वाले कॉम्पिटिशन एग्जाम जैसे RAS, Rajasthan police, Rajasthan ग्राम विकास अधिकारी और यूपीएससीआई और यूपीएसआई एग्जाम के लिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर हैं। इसलिए इन सभी सवालों को आप जरूर याद करें। तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने भारत की वायु रक्षा क्षमता को बढ़ावा देने के लिए भारत को एस फोर हंड्रेड मिसाइल प्रणाली की डिलीवरी शुरू कर दी है? तो ऑप्शन है रूस देश, जापान देश ने, चीन देश ने या पाकिस्तान देश ने। तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी हाल ही में रूस देश है जो भारत की वायु रक्षा क्षमता को बढ़ावा देने के लिए भारत को एस फोर हंड्रेड मिसाइल प्रणाली की डिलीवरी है वो शुरू कर दी है। किस देश ने कर दी है? रूस देश ने। और एस फोर हंड्रेड मिसाइल है जो दुनिया भर में सबसे उन्नत वायु रक्षा प्रणाली मिसाइल मानी जाती है, जो हाल ही में रूस देश ने भारत को इसकी डिलीवरी शुरू कर दी है, जो भारत की वायु रक्षा क्षमता को बढ़ावा देने के लिए हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने हाल ही में अंटार्कटिका के लिए अपना कौन सा अभियान शुरू किया है? तो ऑप्शन है इकतालीसवां वैज्ञानिक अभियान, बहत्तरवां पर्यावरण अभियान, अड़तीसवां वैज्ञानिक अभियान या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी भारत ने अभी हाल ही में अंटार्कटिका में इकतालीसवां वैज्ञानिक अभियान है वो अपना शुरू किया है। कौन सा अभियान शुरू किया है भारत ने? वो है इकतालीसवां वैज्ञानिक अभियान, जो संपूर्ण भारतीय अंटार्कटिका कार्यक्रम का प्रबंधन है वो National Centre for Polar and Ocean Research Goa द्वारा आयोजित किया जाता है। किसके द्वारा? National Centre for Polar and Ocean Research यानी N C P O R Goa द्वारा आयोजित किया जाता है। और भारत ने हाल ही में अंटार्कटिका के लिए इकतालीसवां वैज्ञानिक अभियान शुरू किया है। यानी इस भारत है वो लगातार इकतालीस वर्षों से अंटार्कटिका के लिए अपना इकतालीसवां अभियान चला रहे हैं। और भारत ने इस अभियान को है वो साल 1981 में शुरू किया था। कब किया था? साल 1981 में इस अभियान को शुरू किया था, जो हाल ही में इकतालीसवां वैज्ञानिक अभियान चल रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी के मुताबिक ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के लिए वर्ष 2021 तक मीथेन ऊर्जा उत्सर्जन में कितने प्रतिशत की कटौती चाहिए? तो ऑप्शन है 15%, 38%, 30% या 27%। तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन है सी, यानी अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी के मुताबिक ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के लिए वर्ष 2030 तक मीथेन उत्सर्जन में 30% की कटौती करनी चाहिए। कितने प्रतिशत? 30%। और किसमें? मीथेन उत्सर्जन में। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस शहर में 17 November से 19 November तक एक हॉट एयर बैलून कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है? तो ऑप्शन है आगरा, प्रयागराज, लखनऊ या वाराणसी। तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन है डी, यानी वाराणसी में। उत्तर प्रदेश के वाराणसी शहर में 17 November से 19 November तक एक एयर बैलून कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें अधिकतम 1000 फीट तक की ऊंचाई तक उड़ने सकने वाले बैलून में 30 लोग हैं वो उड़ान भर सकेंगे। और बैलून को उड़ाने के लिए और उतारने के लिए राजघाट के सामने डोमरी सी एच एच खेल मैदान, बी एम बी एल डब्ल्यू खेल मैदान और सिगरा स्टेडियम को स्थान बनाया गया है, जहां पर इनकी लैंडिंग करवाई जाएगी। और ये उत्तर प्रदेश के वाराणसी शहर से आयोजन किया जा रहा है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, फीफा वर्ल्ड कप 2022 निम्न में से किस देश में आयोजित होने वाला है? तो ऑप्शन है चीन देश में, कतर देश में, नेपाल देश में या इराक देश में। तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन है बी, यानी फीफा वर्ल्ड कप 2022 में है वो कतर देश में आयोजित होने वाला है। किस देश में? कतर देश में। और एक साल से भी कम समय में कतर में आयोजित किए जाने वाला है फीफा वर्ल्ड कप 2022 का। और इस बड़े इवेंट के लिए क्वालिफाई करने की रेस में सभी टीमें हैं वो अपना पूरा जोर लगा रही हैं, जबकि नीदरलैंड ने 8 साल के अंतराल के बाद फीफा विश्व कप में अपनी जगह बनाई है। किस देश ने? नीदरलैंड ने। ये सवाल दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है, इस सवाल को आप जरूर याद रखें। यानी ये सवाल पूछा जा सकता है कि नीदरलैंड देश ने कितने साल के बाद फीफा विश्व कप में अपनी जगह बनाई है? तो है वो 8 साल बाद में। और कौन सी टीम थी? नीदरलैंड देश थी। और फीफा वर्ल्ड कप 2022 का आयोजन कहाँ हो जाएगा? वो होगा कतर देश में।
अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेलंगाना के निम्न में से किस गांव को दुनिया का सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव चुना गया है? दोस्तों ये सवाल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है। इस सवाल की हंड्रेड परसेंट संभावना है कि ये अब की एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा। तो सवाल क्या है, तेलंगाना के निम्न में से किस गांव को दुनिया का सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव चुना गया है? तो ऑप्शन है कोटागुडम, आसिफाबाद, पोचमपल्ली या कामारेड्डी। तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन है सी, यानी पोचमपल्ली गांव है तेलंगाना का, जिसको हाल ही में संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन ने सर्वोत्तम पर्यटन गांवों में से चुना गया है। किस गांव को? पोचमपल्ली गांव को। और ये गांव है जो आपको बता दें कि नलगोंडा जिले में पोचमपल्ली को अक्सर उत्कृष्ट साड़ियों के लिए भारत के रेशम शहर के रूप में जाना जाता है। ये सवाल ऐसे भी पूछा जाता है कि हाल ही में विश्व पर्यटन में शामिल तेलंगाना का गांव पोचमपल्ली किसके लिए प्रसिद्ध था? तो आपको बताना है कि उनके उत्कृष्ट साड़ियों के लिए भारत के रेशम शहर के रूप में जाना जाता है और इसे इकत नामक एक अनूठी शैली के माध्यम से भी बुना जाता है। तो ये कौन सा शहर है, कौन सा गांव है तेलंगाना का जो हाल ही में संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा दुनिया का सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव के रूप में चुना है? वो है पोचमपल्ली गांव, जो नलगेड़ा नलगोंडा जिले में पड़ता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दिल्ली में स्थित रक्षा अध्ययन एवं विश्लेषण संस्थान का नाम किसके नाम पर रखने की घोषणा की गई है? तो ऑप्शन है मनोहर पर्रिकर, अरुण जेटली, प्रणब मुखर्जी या प्रमोद महाजन। तो इसका सही जवाब जाएगा ऑप्शन ए, यानी दिल्ली में स्थित रक्षा अध्ययन और विश्लेषण संस्थान का नाम पूर्व रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर के नाम पर रखने की घोषणा की है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय छात्र दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो ऑप्शन है पंद्रह जनवरी, बारह मार्च, सत्रह November या ग्यारह अगस्त। तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन है सी, यानी सत्रह November को हर साल अंतर्राष्ट्रीय छात्र दिवस मनाया जाता है। कब मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय छात्र दिवस? सत्रह November को। और अंतर्राष्ट्रीय छात्र दिवस इसलिए मनाया जाता है क्योंकि चेकोस्लोवाकिया की राजधानी प्राग में नाजियों द्वारा मारे दिए गए छात्रों की याद में हर साल सत्रह November को अंतर्राष्ट्रीय छात्र दिवस मनाया जाता है। तो दोस्तों ये थे आज 18 November 2021 के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर। उम्मीद करता हूँ ये सभी सवाल आपको अच्छे से याद हो गए होंगे। अगर याद हो गए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार है तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें और इन सभी दोस्तों सवालों का पीडीएफ है वो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है आपको हमारे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं और इन सभी सवालों का पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। और हम मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।